हाय फ्रेंड्स, कैसे हो आप? Ankita kitchen's में आपका स्वागत है। आज हम बनाएंगे Sahi paneer, जिसे बनाना बहुत ही इजी है। मैं आपको Sahi paneer बनाने का बहुत ही इजी रेसिपी बताऊंगी, तो चलिए बनाना स्टार्ट करते हैं। बनाने के लिए हमने फ्राई पैन रख लिया गर्म करने के लिए। अब साथ ही इसमें डाल देंगे बटर और इन्हें हल्का सा मेल्ट कर लें। इसमें बटर का यूज़ किया है, आप चाहे तो घी, तेल किसी भी चीज़ का यूज़ कर सकते हैं। बनाने के लिए कुछ साबुत मसाले लिए हैं इसमें डालने के लिए, तो चलिए पहले डाल लेते हैं। सारे साबुत मसाले इसमें डाल लें और हल्का सा इसे रोस्ट कर लें ताकि इसके फ्लेवर आ जाए। इसमें का यूज़ हम बाद में करेंगे। इन्हें हल्का सा चला लें, भून लें। डाल देंगे अदरक, लहसुन और इन्हें भी हल्का सा रोस्ट कर लें ऐसे ही। साथ ही डाल देंगे प्याज, इन सबको इसमें डाल लें, हल्का सा चला लें। साथ ही डाल दें टमाटर। बटर डालने से बहुत ही टेस्टी फ्लेवर आता है, साथ में इसका फ्लेवर क्रीमी आता है। ऐसे चला लें। साथ ही हमने लिया कुछ ड्राई फ्रूट्स, ये काजू और बादाम, आप अपने हिसाब से इसे कम या ज़्यादा कर सकते हैं। इन्हें हल्का सा ऐसे भून लें और साथ ही इसमें डाल देंगे पानी। एक कप से ज़्यादा पानी आपको नहीं डालना है, बहुत ज़्यादा नहीं करना है। पानी हल्का सा चला लें ताकि अच्छे से सॉफ्ट हो जाए और इन्हें ढक दें। ढक के इन्हें 5 से 7 मिनट छोड़ दें ताकि अच्छे से सॉफ्ट हो जाए। इसे चेक कर लेते हैं और इसे चेक करने के लिए आप ऐसे चला लें। 1 से 2 मिनट इन्हें और ढकना पड़ेगा ताकि और ज़्यादा सॉफ्ट हो जाए। थोड़ी और ढक दें और आप देख सकते हैं 6 से 7 मिनट हो गया तो बिल्कुल अच्छे से सॉफ्ट हो गया। चलिए फ्लेम को बंद कर देते हैं और इसे ठंडा कर लें। थोड़ी देर रेस्ट के लिए छोड़ दें और इन्हें अच्छे से ठंडा कर लें। इन्हें ठंडा करने के बाद स्मूथ सी प्यूरी बना लें, ग्राइंड कर लें। हमने इसे बारीक ग्राइंड कर लिया और उसे ग्राइंड करने के लिए हमने थोड़ा सा पानी का यूज़ किया था ताकि ये पतला हो और छानने में आसानी हो। इसे छान लेते हैं और छानने के लिए इसमें गिरा दें। इसे दबाते हुए ऐसे ही छान लें, ऐसे ही हिलाते रहें ताकि अच्छे से छन जाए। आप देख सकते हैं अच्छे से प्यूरी बन रही है। हमें यही चाहिए स्मूथ। हम इसे इसलिए छान रहे हैं ताकि बनाते समय हमें स्मूथ और अच्छी ग्रेवी मिले, बिल्कुल मक्खन जैसी। ऐसे देख सकते हैं हमने इसे अच्छे से छान लिया। इसके जो मोटे टुकड़े बचे हैं, आप चाहें तो इसमें थोड़ी सी पानी डाल के इसे और चला लें और इसे भी छान लें। देख सकते हैं हमने अपने प्यूरी को अच्छे से छान लिया और बचे हुए चीज़ को अब आप चाहें तो दाल में भी यूज़ कर सकते हैं, सब्जी बनाने में यूज़ कर सकते हैं। इससे टेस्ट बहुत ही अच्छा आता है। बनाने के प्रोसेस में आगे चलते हैं और इसे बनाने के लिए हमने कढ़ाई को रख दिया गर्म होने के लिए। हमने इसमें तेल का यूज़ किया है, आप चाहे तो बटर या घी का यूज़ कर सकते हैं। देख सकते हैं तेल गर्म हो गया, इसमें डालेंगे तेज़ पत्ती और हल्का सा ऐसे कर लें। इसमें डाल देंगे हल्दी पाउडर, साथ ही डाल देंगे काश्मीरी मिर्च जिससे कलर बहुत ही अच्छा आता है, धनिया पाउडर और थोड़ा सा डाल देंगे हल्का सा मसाला और इन सबको हल्का सा चला लें। फ्लेम को स्लो ही रखें ताकि मसाले ना जलें। डाल देंगे हम अपनी प्यूरी, इसे हल्का सा डाल दें ऐसे।
प्यूरी डालने के बाद आप इसे चला लें, ऐसे ही चलाते हुए इन्हें भूनें, ऐसे चला लें। आप देख सकते हैं प्यूरी को छानने का यही फ़ायदा है, कितना स्मूथ बिल्कुल मक्खन जैसा दिख रहा है। ऐसे ही इन्हें चलाते रहें और चलाते हुए पका लें। इतना अच्छा है देखने में है, इसकी खुशबू उतनी ही अच्छी है। ग्रेवी रेडी होगी तो हम अपना पनीर कट कर लेते हैं। पनीर को कट करना टोटली आप पे डिपेंड करता है कि आप कैसे पीसेस काटना है, आपको अपने हिसाब से काट लें। और ग्रेवी को ऐसे चला लें। आप देख सकते हैं हमने इसे अच्छे से पका लिया है। तो हम डाल देंगे इसमें नमक। नमक आप अपने टेस्ट के अनुसार डाल सकते हैं। इन्हें अच्छे से मिला लें। अब हम इसमें ऐड करेंगे क्रीम। हमने इसमें क्रीम यूज़ किया, अगर आपके पास खोया हो तो आप वो भी यूज़ कर सकते हैं। फ्लेम को स्लो कर दें और फिर इन्हें अच्छे से चला लें। टेस्ट और फ्लेवर को इन्हेंस करने के लिए आप इसमें केसर का यूज़ कर सकते हैं। और केसर का यूज़ करने के लिए आप इसे थोड़ी सी दूध में भिगो दें 2 से 3 मिनट के लिए और फिर इसमें चाहे तो इसे यूज़ करें। ग्रेवी ऑलमोस्ट रेडी हो गई है। तब इसे डाल देंगे थोड़ी सी चीनी। चीनी डालने से फ्लेवर भी अच्छे आते हैं और Sahi paneer हल्की सी मीठी होती है, इसलिए इसमें चीनी हल्का सा ज़रूर ऐड करें और इन्हें चला लें। देख सकते हैं बिल्कुल बन के रेडी हो गया। तब यहाँ पे डाल देंगे थोड़ी सी पानी। पानी इसमें बहुत ज़्यादा यूज नहीं करना है क्योंकि ये थोड़ी सी थिक रहती है। और इन्हें मीडियम कर दें और इन्हें ढक दें ताकि अच्छे से ग्रेवी पक जाए। और आप देख सकते हैं ग्रेवी अच्छे से उबल गई है। तो चलिए अब इसमें डाल देते हैं पनीर और इसे 4 से 5 मिनट के लिए ढक दें ताकि इसकी ग्रेवी अच्छे से पक जाए और साथ ही पनीर ग्रेवी को अच्छे से ऑब्जर्व कर लें। और आप देख सकते हैं Sahi paneer बन के रेडी हो गया। तो चलिए फ्लेम को बंद कर देते हैं। चलिए इसे सर्व करने के प्रोसेस में चलते हैं। देख सकते हैं हमारा Sahi paneer बन के रेडी हो गया, जो देखने में जितना अच्छा लग रहा है खाने में ये उतना ही अच्छा लगता है। आप देख सकते हैं हमारा Sahi paneer बन के रेडी हो गया। कम टाइम में आपको कुछ बनाना हो तो आप मेरी Sahi paneer की रेसिपी ज़रूर ट्राई करें। मेरी रेसिपी अच्छी लगे तो इसे लाइक शेयर और सब्सक्राइब करना ना भूलें। मिलते हैं आपसे नई वीडियो में नई रेसिपी के साथ। तब तक आप सभी को बाय बाय।